नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का competition Community में। मैं हूं आनंद कुमार। कोरोना वायरस से जिस प्रकार से पूरी दुनिया में हालात बने हुए हैं, उससे निपटने के लिए अलग अलग सरकारों की तरफ से कोशिश किया जा रहा है। भारत सरकार की तरफ से भी कोशिश किया जा रहा है, भारत सरकार के अंदर में जो राज्य सरकारें हैं उनके तरफ से भी अलग अलग प्रयास किए जा रहे हैं कि कोरोना वायरस से निपटा जाए। इसी के संदर्भ में आज छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा एक बहुत ही बड़ा फैसला लिया गया है और आवश्यक सेवाओं को निरंतर जारी रखने के लिए पूरे प्रदेश भर में the essential services maintenance act यानी कि आवश्यक सेवा अनुरक्षण कानून, जिसको शॉर्ट में हम लोग एस्मा एक्ट कहते हैं, इसको पूरे प्रदेश में लागू किया गया है ताकि जो आवश्यक सेवाओं का प्रवाह है वो निरंतर जारी रह सके। कौन-कौन सी सेवाओं पर इस एक्ट को लगाया गया है और क्या कहता है इस एक्ट का प्रावधान, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप बेहतर तरीके से घर में रहकर अपने समय को यूटिलाइज करना चाहते हो, अगर आप CGPSC की तैयारी करने का सोच रहे हो या कर रहे हो, तो आप हमारे इस मोबाइल कोर्स से जुड़ सकते हो। इस मोबाइल कोर्स में आपको 200 घंटे से अधिक के वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सारे लेक्चर्स को कवर किया गया है। इसके अलावा इसमें आपको स्टडी मटेरियल भी मिलेगा ऑनलाइन और इसके साथ ही आपको बहुत सारे क्वेश्चंस के प्रैक्टिस सेट भी मिलेंगे। अलग अलग सब्जेक्ट वाइज भी मोबाइल कोर्स अवेलेबल है। तो अगर आप चाहते हो कि बेहतर तरीके से आप घर में समय को यूटिलाइज कर सको तो आप हमारे इस मोबाइल कोर्स को परचेस कर सकते हो। 25% का ऑफ है, सिर्फ इकतीस सौ पचास रुपये में आपको कंप्लीट CGPSC prelims का सिलेबस यहाँ पर मिल जाएगा। तो हम लोग बात कर रहे थे एस्मा एक्ट के बारे में, यानी कि the essential services maintenance act के बारे में, जिसे कि हाल ही में प्रदेश सरकार द्वारा लागू किया गया है। इस एक्ट के प्रावधानों को हम लोग जानेंगे और ये भी जानेंगे कि इस एक्ट को लाया क्यों गया था। लेकिन उससे पहले हम लोग ये समझ लेते हैं कि प्रदेश सरकार ने कौन-कौन सी ऐसी सेवाएं हैं जिस पर इस एक्ट को लागू किया है। सबसे पहले वो समस्त अस्पताल की सुविधाएं हैं जिस पर इस एक्ट को लागू किया गया है। डॉक्टर हो गए, नर्स हो गए या फिर स्वास्थ्यकर्मी हो गए, उन सब पर भी इस एक्ट को लगाया गया है। मेडिकल उपकरणों की बिक्री हो गई, दवाइयों की बिक्री हो गई, उससे जुड़े हुए लोगों पर भी इस एक्ट को लगाया गया है। इसके अलावा जो मेडिकल सप्लाईज में जो गाड़ियां लगी हुई हैं उनसे जुड़े हुए लोगों पर भी इस एक्ट को लगाया गया है। इसके अलावा परिवहन एवं विनिर्माण, जिनको सरकार की तरफ से जो आदेश दिया गया है उसका पालन उनको करना है, उन लोगों पर भी इस एक्ट को लगाया गया है। इसके अलावा जो एम्बुलेंस की सेवाएं हैं उस पर इस एक्ट को लगाया गया है। पानी एवं जो बिजली की आपूर्ति है उससे जुड़े हुए जो लोग हैं उस पर भी इस एक्ट को लगाया गया है। सुरक्षा संबंधी जो सेवाएं दे रहे हैं, जैसे पुलिसकर्मी हो गए या फिर जो भी लोग सुरक्षा संबंधी सेवाओं में लगे हुए हैं, उन पर भी इस एक्ट को लगाया गया है। इसके अलावा खाद्य एवं जो खाने पीने की चीज़ें हैं और उससे प्रबंधन में जो लोग जुड़े हुए हैं उस पर भी इस सेवाओं को लागू किया गया है। इसके अलावा और भी कुछ कुछ आवश्यक सेवाएं हैं, जैसे कि सब्जी से जुड़े हुए लोग या फिर उनको जो सुविधाएं हैं उनसे जुड़े हुए लोग, उन पर भी इस एक्ट को लागू किया गया है। तो ये तो बात हो गया कि प्रदेश सरकार ने कौन-कौन सी आवश्यक सेवाओं पर the essential services maintenance act को लागू किया है। तो अब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं कि यह एक्ट है क्या और इस एक्ट के कौन-कौन से प्रावधान है और इन सेवाओं पे इस एक्ट को लागू करने से क्या प्रभाव पड़ेगा। तो सबसे पहले इस एक्ट के बारे में अगर हम बात करें तो एस्मा एक्ट यानी कि the essential services maintenance act, इसको केंद्र सरकार द्वारा 1968 में लागू किया गया था। हालांकि यह केंद्रीय कानून है, लेकिन राज्य सरकारें भी इस कानून को लागू करने के लिए स्वतंत्र हैं। कहने का मतलब है कि राज्य सरकारें भी इस कानून को लागू कर सकती है, उसके लिए वो पूरी तरह से स्वतंत्र हैं। अब ये सवाल ये उठता है कि यह कानून है क्या और इसका उद्देश्य क्या है। तो सिंपल सा मैं आपको एक एग्जाम्पल की सहायता से यहाँ पर समझाता हूँ कि जैसे आप समझ लो इसमें एक वर्ड जुड़ा हुआ है एसेंशियल सर्विसेज, यानी कि आवश्यक सेवाएं जारी रह सके, इसीलिए इस कानून को सरकारें लागू करती है। जैसे कि 2018 में क्या हुआ, छत्तीसगढ़ का एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको मैं, कि जो प्रदेश की नर्सें थी वो सारे के सारे हड़ताल पे चली गई। अब ऐसे में लोगों को परेशानी होने लगी, स्वास्थ्य की सुविधाएं नहीं मिल रही थी। वहाँ पर छत्तीसगढ़ सरकार ने इस एस्मा एक्ट को लागू किया और इस एक्ट को लागू होने के बाद वो हड़तालें खत्म हो गई, उस हड़ताल को उन लोगों को खत्म करना पड़ा। कहने का मतलब ये है कि इस एक्ट को बेसिकली लाया गया था हड़ताल के लिए कि अगर कोई आवश्यक सेवाओं से जुड़े हुए लोग हड़ताल पे जाते हैं और उनके हड़ताल पे जाने की वजह से जो बुनियादी सेवाएं हैं उस पर प्रभाव डालता है या फिर लोगों को परेशान करता है, तो इस एक्ट के जरिए उस हड़ताल को खत्म किया जाता है। अगर इस कानून में देखें तो इस कानून में टोटल 9 धारा है और इस 9 धारा में अलग-अलग प्रावधान है, जिसमें से अगर इस कानून का उल्लंघन किया जाता है तो 6 महीने से लेकर 1 साल तक के सज़ा का प्रावधान है और इसमें 200 रुपये से लेकर 1000 रुपये तक के आ, फाइन का भी प्रावधान है। तो अगर सरल शब्दों में फिर से इसे समझने का कोशिश करें तो सरकार एस्मा एक्ट को इसलिए लागू करती है, वैसे बेसिकली तो इसको बनाया गया था हड़ताल के लिए कि आवश्यक सेवाओं से जुड़े हुए लोग अगर हड़ताल पे चले जाते हैं तो अगर सेवा प्रभावित हो रहा है, लोगों को तकलीफ हो रहा है, तो उस एक्ट को लागू करके हड़ताल को खत्म किया जा सके और आवश्यक सेवाओं का जो निरंतर प्रवाह है उसको जारी रखा जा सके। तो इसीलिए अभी जिस प्रकार से कोरोना वायरस से हालात बने हुए हैं, अगर मान लो कि अस्पताल के लोग काम करने से मना कर दिए या फिर पुलिसकर्मी काम करने से मना कर दिए या फिर जो खाद्य पदार्थ से जुड़े हुए लोग हैं वो काम करने से मना कर दिए, तो आप सोच कर देखो कि किस प्रकार से हालात बन सकते हैं। तो सरकार ने एक बहुत ही अच्छा कदम यहाँ पर उठाया है कि इस प्रकार से हालात न बने, इसीलिए इस the essential services maintenance act को लागू किया गया है। अगर यहाँ पर इस एक्ट का अगर कोई उल्लंघन करता है, अगर आवश्यक सेवाओं से जुड़े हुए लोग अपनी सेवा नहीं दे पाते हैं तो उन पर सरकार एक्शन ले सकती है। तो ये सब इसीलिए किया गया है ताकि जो बुनियादी सेवाएं हैं, जो आवश्यक सेवाएं हैं, उसको निरंतर जारी रखा जा सके और लोगों को यहाँ पर परेशानियों का सामना कम से कम करना पड़े। तो सरकारें हमारे लिए इतना कर रही है तो हमारा भी दायित्व बनता है कि हम भी सरकार की तरफ से जो भी निर्देश जारी किया जा रहा है कम से कम उसका पालन तो कर ही सकते हैं। सरकार हमसे कुछ और नहीं चाहती है, बस इतना चाहती है कि हम घर में रहें।
तो आपकी और हमारी जिम्मेदारी बनती है इस वायरस से लड़ने में, इस महामारी से लड़ने में, इस मुसीबत को ख़त्म करने के लिए कि हम सरकार के जो भी निर्देश जारी किए जा रहे हैं उसका बखूबी पालन करें। तो वीडियोस अगर अच्छे लगते हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। और हाँ, अगर आप चाहते हो डेली अपडेटेड रहना, डेली नोटिफिकेशन जो हमारे तरफ से वीडियो प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं उसको प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप टेलीग्राम पे डायरेक्ट सर्च कर लेना competition community dot com, वहाँ से आप टेलीग्राम पर विजिट करके हमसे जुड़ सकते हो। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।